हेलो दोस्तों, गेट समेशेज मैं आपका स्वागत है इस वीडियो में एक्स्प्लेइन करने जा रहा हूँ डिफ्रेंस बिट्वीन मीले एंड मूरे मशीन जो की इंपॉर्डन पोर्शन है टी ओसी का और यह important है आपके competitive exams के point of view से even important है आपके college या university level के exams के लिए भी तो guys फड़ावट से वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को subscribe करें गोरे तक आपने नहीं किया and please press the bell button तकि आपको सारी latest notifications मिलती रहे तो start करते हैं, मीले एंड मूरे के बीच में difference start करने से पहले मैं आपको एक point बता दूँ कि इसकी formal definition, मतलब मीले मशीन और मूरे मशीन की formal definition, इनका transition table कैसे बनता है यह already मैंने वीडियो में explain किया हूँ है और उसका link जो है नीचे description box में दिया हूँ है तो आप एक बर वो वीडियो जुरूर चेक कर लें ताकि आपको इन दोनों की formal definition पता लग जाए कि हम कैसे define करते हैं किन tuples के थुरू, किन symbols के थुरू हम इनको define करते हैं तो अब start कर रहे हैं हम यहाँ पे सबसे पहला difference है output of the मिले machine depends on two things present state and present input where the मूरे machine output is only depending on the present state मतलब it is independent on the input कैसे आपको पता लगेगा diagram से आपको पता लग जाएगा यह यहाँ पे मैंने मिले machine मनाई है to check what is the remainder if we divide a binary string by 3 मतलब आप किसे भी binary string को 3 से divide करते हो तो remainder क्या आएगा remainder 0 भी आ सकता है remainder 1 भी आ सकता है remainder 2 भी आ सकता है तो उसके लिए मैंने यहाँ पे मिले machine बनाई है और save ही मैंने यहाँ पे मूरे machine बनाई है तो देखो जब हम मिले machine की बात कर रहे है तो मिले machine में देखो current state पे जैसे for example q0 state है अब q0 state पे अगर आप 0 input देते हो 0 input दे रहे हो तो output क्या रही है 1 और अगर आप 0 1 दे रहे हो input तो output क्या रही है आपकी 1 तो इक कहने का मतलब क्या है यहाँ पे कि आपकी current state और current input के उपर depend करती है कि आपकी output क्या आएगी लेकिन अगर हम बात करें मूरे machine की तो मूरे machine में देखो q0 state है q0 state पे चाहिए 0 है या 1 doesn't matter q0 state पे अगर कोई भी string end होती है तो output क्या आएगी 0 आएगी मतलब कहने का क्या है कि हर एक state के अंदर ही हमने define किया हुआ है कि output क्या आएगी देखो q0 के अंदर अंदर ही define है 0 इसके अंदर output 1 और इसके अंदर output क्या है 2 लेकिन यहां पे हमने state के अंदर define नहीं किया हुआ यहां पे state के साथ-साथ आप input क्या दे रहे हो यह 0 slash 1 या 1 slash 1 का मतलब है कि left hand side बता रहा है आप input क्या दे रहे हो और उसके corresponding output क्या आ रही तो यह दोनों चीज़ों पर depend कर रहा है यहां पे सिरफ crunch state के ऊपर depend करते है then आता है हमारे पास input string of length n this is important portion अगर हम input string जो दे रहे है n length की दे रहे है तो output string भी कितनी length की आएगी n length की आएगी लेकिन यहां पे अगर आप input string दे रहे हो n length की तो output string आएगी n plus 1 इसका reason क्या है आपको अभी पता लग जाएगा let's suppose अगर हम एग छोड़ी सी string ले लेते है 1 1 0 1 1 1 0 1 अगर हम ले तो 1 1 0 को अगर हम process करें यहां पे देखो यहां पे हमारे पास initially कब चलेगी यह machine कब चलेगी या तो आप 0 दोगे या आप 1 दोगे मतलब दोनों में से कोई अगर input दोगे input को consume करेगा तम जाके कुछ न कुछ output generate होगी तो obviously अगर आप एक input दे रहे हो तो output क्या आएगी एक आएगी मतलब अगर आप let's suppose 0 दे रहे हो तो output क्या आ रही है 1 अगर आप 1 दे रहे हो ना 1 दिया तो by default 0 जो है वो output में आएगा ही आएगा क्योंकि starting state क्या है Q0 और starting state के साथ associated output क्या है 0 और ये output independent है चाहे आप 0 दो चाहे आप 1 दो ये by default आपकी आए ही आएगी मतलब ये एक extra 0 starting में आएगी उसके बाद आप जो जो symbol दोगे उसके corresponding आपकी output आएगी तो ये जो n प्लस 1 में ये जो 1 है ये 1 क्यों आ रहा है ये 1 starting की वज़े से आ रहा है क्योंकि starting में आप चाहे कोई भी symbol मत दो तब भी आपको 0 output में मिलेगा ही मिलेगा तो ये major difference है दोनों के बीच में थर्ड है अब ये अगर हम बात करें यहाँ पे तो ये जो lambda है हमारे पास ये जो output function है output function वहाँ पे हम define करते है in case of मिले q into sigma goes to delta यहाँ पे अगर हम बात करें q क्या है states हमारे पास कितनी states है तो इन 3 states को q0, q1, q2 के उपर depend करता है और साथ ही साथ आप क्या input दे रहे हो मतलब आप 0 दे रहे हो 1 दे रहे हो, 0 दे रहे हो, 1 दे रहे हो, 1 दे रहे हो a दे रहे हो, क्या input आप दे रहे हो दोनों के corresponding depend करता है जैसे कि हमने पहले point में distance किया लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे यहाँ पे हमारा जो lambda function है which is the output function यह output function किसके उपर depend कर रहा है only on the state मतलब जो state आपने Q क्या होता है, Q is the state जिन इन symbols को हमने already मैंने पहली बताया है कि definition के अंदर define किया हुआ है अगर आपने वो वीडियो नहीं चेक टी तो एक बर वो वीडियो जूर चेक कर लें अगर आपको अलड़ी पता है symbols के बारे में तो आपको clearly यह दिखा रहा होगा कि कैसे Q के उपर depend कर रहा है क्योंकि सिर्फ Q0, Q1 और Q2 state के उपर depend करेगा मतलब वही पहला point की present state के उपर depend कर रहा है कोई भी हमें input symbol से कोई लेना देना नहीं है यहाँ पे Q के साथ साथ आप input symbol क्या दे रहे हो अगर 0 दे रहे हो तो output 1 आ रहा है अगर 1 दे रहे हो तो output कुछ और आ रहा है तो दोनों के उपर depend करता है कि आपकी output क्या आएगी then हुमारे पास आता है यह diagram आपको clearly दिख रहा है last यहाँ पे है मीले मशीन is asynchronous and output is synchronous with the clock यहाँ पे अगर हम बात करें मूरे मशीन में जो output है वो clock के साथ synchronous है मतलब जब आप clock pulse apply करोगे clock pulse apply करते ही जब positive edge trigger आएगा तो positive edge trigger आते ही है क्या देगी output देगी लेकिन in case of मीले it is asynchronous मतलब यहाँ पे हमारा clock pulse अगर आप नहीं भी देते तब भी आपको जो है वो output आएगी so that's why आप कह सकते हो this machine is faster than the मूरे machine मतलब यह machine जो है वो faster है क्योंकि यहाँ पे पहले clock को आना पड़ेगा clock को process करेंगे तो clock को process करने में time लग रहा है although that time is minute लेकिन अगर हम बात करें minute time है दोनों को comparative का बात करें तो दोनों के comparatively आप कह सकते हो this machine is faster मतलब output जाना फास्ट आएगी because it is asynchronous clock से कोई ले न देने लेकिन यहाँ पे मेरे पास clock के base के उपर जो है वो positive edge के उपर जो है वो output generate होगी और last अगर हम बात करें इनकी conversion की अगर आप melee machine to melee machine में convert कर रहे हो मतलब अगर यहाँ पे 3 number of states है तो जब आप melee को melee में convert करूगे तो 3 से ज़्यादा नहीं आएगी लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे 3 से ज़्यादा आ सकती है कितनी आएंगी, कैसे आएंगी वो जब हम इनकी conversion next video में discuss करेंगे, वहाँ पे आपको पता लगेगा कि कैसे हम मिले to मूरे करते हैं या मूरे to मिले conversion कैसे करते हैं, so these are all the major difference between मिले and मूरे, thank you